Hello friends, welcome back to SSC smart classes. बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका ssc smart classes में। तो chsl 2019 का descriptive का जो आपका एग्ज़ाम है बहुत जल्द होने वाला है। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि अपनी जो प्रैक्टिस है वो प्लीज़ पाँच दिन पहले, दस दिन पहले मत करना स्टार्ट कर दीजिए। अभी से ही अपनी प्रैक्टिस जो है वो स्टार्ट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऑलरेडी ऐसे बहुत से कैंडिडेट हैं जिसने काफ़ी टाइम पहले मेरे को दो तीन महीने पहले मेरे को मैसेज किया था बुक्स के रिगार्डिंग, और वो अपने उस टाइम से ही पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे इस चीज़ को आप लाइटली नहीं ले सकते। ऑलरेडी आपको पता है गवर्नमेंट जॉब लेना कितना मुश्किल हो गया है, वैकेंसीज कितनी कम हो रही हैं और कंपटीशन कितना बढ़ रहा है। तो ऐसे में आपको दूसरों से एज लेनी है तो उनसे बेटर तो आपको करना ही पड़ेगा। और यहाँ पे कोई मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आपको कोई बहुत ज़्यादा आपको एक्सपेंसिव या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ों पे पैसे वेस्ट करने हैं। जस्ट एक आपकी एक थोरली अंडरस्टैंडिंग के लिए आप जो है वो हेल्प ले सकते हैं। अदरवाइज़ ये जितने भी टॉपिक हैं इनको अच्छे से करिए, और ये सारे जो टॉपिक हैं ये मैंने करवाए हुए हैं आपको। इसके अलावा पीडीएफ आप ले सकते हैं बहुत ही रीज़नेबल और बहुत ही कम प्राइस में, जो पीडीएफ है, ताकि सभी इसको अफोर्ड कर सकें और बेस्ट से बेस्ट। और इसमें ये भी है कि मैं टाइम टू टाइम चीज़ें अपडेट करता रहता हूँ। जैसे ही आपका चौदह तारीख को जैसे एग्ज़ाम होता है उससे पहले जितने भी टॉपिक आए, जितना भी अच्छा कंटेंट और मिला मैं अपडेट कर दूँगा। लेकिन अभी तक मैंने सारा का सारा कंटेंट अपडेट करके रखा हुआ है और बहुत ज़्यादा उसमें मेहनत लग रही है और उसमें जितना एफर्ट हो सके मैं डाल सकता हूँ और मैंने डाला भी है। और यहाँ पे मैं आपको पीडीएफ में एक चीज़ कहना चाहूँगा, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको वो सारी पीडीएफ जो है वो क्रैम करनी है, क्रैम नहीं आप कर सकते, लेकिन आपको आइडिया लेना होता है। जैसे कि मैं एक टॉपिक आपको बताऊँ, व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी का मैं एक आपको टॉपिक बता देता हूँ। अब यहाँ पे टॉपिक में मैं पूरा आपको पीडीएफ में एक्सप्लेन कर दिया कि व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी में ऐसे ऐसे होता है। तो यहाँ पे जस्ट आपको ना चार से पाँच लाइनें उसमें से ऐसी पढ़नी है, कीवर्ड्स जो होते हैं वो पढ़ने हैं। जैसे व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी में आप क्या पढ़ सकते हो कि व्हाट्सएप है, सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू लोग जो है कम्युनिकेट करते हैं, काफ़ी पॉपुलर ऐप है। तो उसके बाद व्हाट्सएप ने क्या किया, अपनी प्राइवेसी पॉलिसी में थोड़ा सा चेंज किया है और यूज़र को बोला है कि आठ फरवरी 2021 से पहले और उस दिन मतलब इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज़ जो टर्म्स एंड कंडीशन है उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, नहीं तो वो व्हाट्सएप यूज़ नहीं कर पाएंगे, they have to delete their account, ठीक है, they don't accept their terms and condition. So पहली लाइन ये होगी, काफ़ी अच्छी लाइन है, लगभग पच्चीस वर्ड्स आपके इसमें जो है वो शामिल हो जाएंगे। ये लाइन लिखने के बाद हालांकि व्हाट्सएप ने इसको आगे जो है वो थोड़ा सा आ, इसकी डेट जो है वो बढ़ा दी गई है। और उसके बाद जो लास्ट आप कंक्लूजन पॉइंट लिखोगे, मतलब बीच में जो बॉडी का पॉइंट्स है उसमें आप सारा कुछ मेंशन करोगे कि जो व्हाट्सएप है आ, उसने मतलब इसमें क्या-क्या जो है वो चेंज किया है, क्या-क्या उनकी पॉलिसी थी, पुरानी पॉलिसी में क्या था, पुरानी पॉलिसी में जो लाइन था, पुरानी पॉलिसी में उनको यही कहा है कि जो यूज़र की प्राइवेसी है वो उनके डीएनए में कोडेड है और ये काफ़ी जो है वो यूज़र का जो डाटा है, यूज़र की जो एक विश्वसनीय विश्वसनीयता होती है ऐप के ऊपर, ठीक है, उसको कहीं हद तक जो है वो प्रूफ करती है, ठीक है, लोगों का विश्वास बनता है उस पर ये जो लाइन उन्होंने लिखी थी। अभी जो है वो व्हाट्सएप ने प्राइवेसी पॉलिसी में मतलब कहा है कि कुछ चेंज किया है कि वो जो फेसबुक है और उससे एसोसिएटेड जितनी भी थर्ड पार्टीज़ हैं तो उससे क्या है वो थोड़ा सा डाटा जो है वो उनके साथ शेयर करेगी। वो आपको सारी चीज़ें बता दी गई हैं कि किस किस तरीके का जो यूज़र का डाटा है वो उसके साथ जो है वो शेयर होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मेंशन करनी थी। साथ में आप बता दो आईपी एड्रेस हो गया, लोकेशन हो गया, ठीक है। और इसके अलावा व्हाट्सएप ने ये भी क्लैरिफाई किया है कि जो यूज़र की जो चैट है सेंडर और रिसीवर तक ही सीमित है, वो उनकी जो चैट है पूरी तरीके से एनक्रिप्टेड है, neither third party nor WhatsApp can read it. तो ये भी एक अच्छी बात है। और इसके अलावा गवर्नमेंट का आप एक्शन इस पर लिख सकते हो कि गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा अवेयर है, ठीक है। उन्होंने व्हाट्सएप को भी, ठीक है, व्हाट्सएप की कंपनी जो है उनको सीधा सीधा कड़े शब्दों में जो है वो इस चीज़ की निंदा की है और प्राइवेसी के ऊपर जो इंडियन गवर्नमेंट है वो काफ़ी सोच रही है इसके ऊपर भी और काफ़ी उन्होंने व्हाट्सएप को भी इस चीज़ के ऊपर लिखा है, ठीक है, अवेयर है काफ़ी और वो जनता के प्रति काफ़ी जागरूक है उनकी प्राइवेसी को लेकर के। तो इस तरीके से जो कीवर्ड है आपने वो पढ़ लिया, आपने वो पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया, अब पढ़ने के बाद उसको आप अपने शब्दों में लिखिए, आप कॉपी पे प्रैक्टिस कीजिए। तो यही चीज़ें होती हैं। आप अगर आप इंटरनेट पे काफ़ी सारे टॉपिक पढ़ोगे और फिर उनको लिखोगे तो आपका काफ़ी टाइम जो है वेस्ट हो जाएगा। पीडीएफ में क्या है, सारा मटेरियल आपको एक जगह पे असेंबल मिल रहा है। तो ये आपकी, और ये हमेशा आपके काम आएगी। आगे आप C H C G L का दोगे तो भी वो अपडेटेड बुक आपको मिलेगी और आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये टॉपिक आई होप आपने देख लिए होंगे, ठीक है। इनको टॉपिक, ये सारे टॉपिक जो है मैं फिर से आपको करवाऊँगा। ये जितने भी टॉपिक हैं जो मैंने आपको बताए हैं तो इनको ज़रूर करिएगा। तो ये बहुत ही अच्छे टॉपिक हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो cultural diversity के ऊपर है। सो देखिए जो टॉपिक है हमारा cultural diversity, असमानता में अखंडता है, विविधता में एकता। भारत एक ऐसा देश है जो विविधता में एकता की अवधारणा को अच्छे तरीके से साबित करता है। भारत एक अधिक जनसंख्या वाला देश है तथा पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ विविधता में एकता का चरित्र देखा जा सकता है। विविधता में एकता भारत की शक्ति और मजबूती है, जो आज एक महत्वपूर्ण गुण के रूप में भारत की पहचान करता है। आगे देखिए, विश्व में भारत सबसे पुरानी सभ्यता का एक जाना माना देश है, जहां वर्षों से कई प्रजातियां समूह एक साथ रहते हैं। भारत विविध सभ्यताओं सभ्यताओं का देश है, जहां लोग अपने इच्छा और धर्म के अनुसार लगभग 1650 भाषाएं और बोलियों का इस्तेमाल करते हैं। संस्कृति, परंपरा, धर्म और भाषा से अलग होने के बावजूद भी लोग यहाँ पर एक दूसरे का सम्मान करते हैं। साथ ही भाईचारे के ढेर सारी भावनाओं के एक साथ के एक साथ रहते हैं। लोग पूरे भारत की धरती पर यहाँ वहाँ रहते तथा भाईचारे की एक भावना के द्वारा जुड़े होते हैं। अपने राष्ट्र का एक महान चरित्र है विविधता में एकता, जो इंसानियत के एक संबंध में सभी धर्मों के लोगों को बाँध के रखता है। तो यहाँ पे बेसिकली cultural diversity के ऊपर निबंध लिखा गया है, जहाँ पे ये बताया गया है कि भारत में अलग-अलग धर्मों के लोग हैं, अलग-अलग यहाँ पे लोगों की बोलियाँ हैं, अलग-अलग भाषाएँ हैं, और फिर भी उनके बीच में, उन लोगों के बीच में वो सब मिलजुल कर रहते हैं, आपसी प्रेम है, यहाँ पे विविधता में एकता है। देश के देश के महान राष्ट्रीय एकीकरण अभिलक्षण के लिए विविधता में एकता को बढ़ावा दिया गया है, जो ढेर सारे भ्रष्टाचार, अतिवादी और आतंकवाद के बावजूद भी भारत की मजबूती और समृद्धि का आधार बनेगा। आमतौर पर विभिन्न राज्यों में रहने वाले लोग अपनी भाषा, संस्कृति, परंपरा, परिधान, उत्सव, रूप आदि में अलग होते हैं। बंगाली, महाराष्ट्रियन, पंजाबी, तमिलियन आदि के रूप में जाने जाते हैं, फिर भी वो अपने आप को भारतीय कहते हैं, जो विविधता में एकता को प्रदर्शित करता है। यहाँ विविधता में एकता को बनाए रखने के लिए लोगों की मानवता और संभाव्यता जो है वो मदद करती है। भारत में लोग अपनी संपत्ति के बजाय आध्यात्मिक आध्यात्मिकता, कर्म और संस्कार को अधिक महत्व देते हैं, जो उन्हें और पास लाता है। अपने अनोखे गुण के रूप में यहाँ के लोगों में धार्मिक सहिष्णुता है, जो उन्हें अलग धर्म की उपस्थिति में कठिनाई महसूस नहीं करने देती। भारत में अधिकतर लोग हिंदू धर्म के हैं, जो अपनी धरती पर सभी दूसरी अच्छी संस्कृतियों को अपनाने और स्वागत करने की क्षमता रखती है। भारतीय लोगों की इस तरह की विशेषता यहाँ पर विविधता में एकता को प्रसिद्ध करती है। सो ये है cultural diversity के ऊपर टॉपिक। सो यहाँ पे लगभग आपको जब भी एग्ज़ाम में आएगा, I am not saying कि आपको एग्जैक्टली यही पॉइंट लिखना है, लेकिन आप इसमें से कुछ ऐसे पॉइंट्स इनको पढ़ के अपने शब्दों में जो है वो नोट करिएगा पॉइंट्स। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, असमानता में अखंडता है, विविधता में एकता। भारत एक ऐसा देश है जो विविधता में एकता की जो कॉन्सेप्ट है उसको अच्छी तरीके से साबित करता है। तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको लिखनी ही है। भारत अधिक जनसंख्या वाला देश है, लगभग हर धर्म के लोग जो हैं वो यहाँ पर आके बसते हैं, चाहे वो सिख है, ईसाई है, जैन है, क्रिश्चियन है, हिंदू है, मुस्लिम है, हर तरह के लोग। तो तथा पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, क्योंकि यहाँ की और सबकी कल्च जो वहाँ के कस्टम्स हैं, रिचुअल्स हैं, अलग-अलग हैं, लेकिन लोग आपस में मिलजुल कर रहते हैं, क्योंकि यहाँ विविधता में एकता का चरित्रण जो है वो देखा जा सकता है। तो यहाँ पे भाषाओं के बारे में आपने बताया कि यहाँ पे अलग-अलग प्रजातियों के लोग रहते हैं। अ, सबसे पुरानी सभ्यता है जो कि भारत में यही जो है वो पनपती है, और यहाँ के लोग धर्म और इच्छा के अनुसार अपनी जो भाषाएँ हैं, बोलियाँ हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं। लगभग सभी धर्म के लोग यहाँ पे हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं।
कुछ और चीज़ें जैसे हम ऐड कर सकते हैं, भारत में जो तीन राष्ट्रीय त्यौहार हैं, गणतंत्र दिवस, स्वतंत्र दिवस और गांधी जयंती भी बड़े जोश और उत्साह के साथ मनाए जाते हैं। भारत में ईश्वर प्रत्येक व्यक्ति के दिल में बसते हैं। भारतीय विभिन्न प्रार्थनाओं, धार्मिक विश्वासों और नैतिक मूल्यों में विश्वास रखते हैं। हिंदू परंपरा में सभी लोग गायों, नीम, बरगद और पीपल के पेड़ की पूजा करते हैं और उनका सम्मान करते हैं। भारत में नदियों की भी पूजा की जाती है और उनका धार्मिक महत्व है। भारत में गंगा, यमुना, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा नर्मदा और ताप्ती जैसी नदियों की भी पूजा होती है। भारत अमरनाथ मंदिर, बद्रीनाथ, हरिद्वार, वैष्णो देवी और वाराणसी जैसे कई पवित्र और धार्मिक स्थलों का घर है जो जो देश के उत्तरी भाग में स्थित हैं। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि भारत परंपरा और आधुनिक संस्कृति से भरा हुआ है। लोगों को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म पालन का पालन करने की स्वतंत्रता, यही कारण है कि भारत की जो संस्कृति है वो दुनिया भर में प्रसिद्ध है। तो आई होप ये आपको अच्छा लगा होगा। सेम जो है, जो cultural diversity का टॉपिक है, I will explain in Hindi in the next video. So अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो बहुत ही बेस्ट है, आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करेगी, तो आप जाकर के ये पीडीएफ ले सकते हैं। जितनी भी डिटेल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उन डिटेल्स से ये पीडीएफ ले सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।